नमस्कार दिवियोर सज्जनों स्वागत है आपका स्मार्ट विजनेस प्लस यूटूब चेनल पर मैं हूँ आपका दोस्त दिपक कुमार किसान भाईयों खेट में कितनी भी मौटी से मौटी इल्ली क्यों ना हो सब का खात्मा करतेगी ये दवा साथ ही आपके खित में यदि मचर हो, मकडी हो, जीनगा हो, भोड़ा हो या कई तरह के और भी अन्नक कीट के टानू हो तो उन सबी को खत्म करतेगी ये दवा कौन सी दवा है, कितनी मात्रा में डालनी है, कहां से मिलेगी, कितनी प्राइस की आएगी इन सबी सवालों की जवाब आपको मिल जाएंगे, और दोस्तों आपके लिए बता दें कि जो हम दवाब बताने जा रहे हैं, इसका 24 गंटे के अंदर रिजल्ट देखने को मिलता है, और बड़ा जवरजस्त रिजल्ट देखने को मिलता है बस आपके लिए वीडियो को पूरा देखना है, मातर तीन मिनिट की वीडियो है और तीन मिनिट में आपके लिए लाकों की जानकारी मिलने वाली है तीन मिनित में आपको कोई लागों का नुकसान तो नहीं होगा लेकिन लागों की फसल जरूर बच जाएगी बस वीडियो को पूरा देख लीजे और जानकारी अच्छे से समझ में जाए तो भाई आज जोड़ कर विलती है कि इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना ताकि आने वाली खेदी किसाने की हर लेटिस्ट वीडियो मिल सके आपको सबसे पहरे तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि इल्ली तो देखी लियोगी और बता दिया है कि मौटी से मौटी इल्ली से खत्म हो जाएगी अब बात करते हैं कौन सी दवा कितनी मातरा में डालनी है हमारे लिए तो दोस्तों यह जो आप वीडियो में देख रहा हो 15 लिटर का पंप है जिसमें हम दवा का स्प्रे करते हैं और यह जो दवा डालनी है वो 25 सेमेल दवा लेनी है और पंप में डाल देनी है जो की आपकी आपकों के सामने हम फंप में डाल रहे हैं और ये वीडियो ना तो कोई promotional है ना sponsor सिप है ना ही paid वीडियो है ये वीडियो से पेजू की इसन purpose के लिए आपकी जानकारी के लिए बना ही जा रही है ये दवा खुद हमारे खेतों में इस्तिमाल करते हैं और इसका जवरजस्त रिजल्ड मिलता है और दवा का नाम देख लीजिए द्यान से ये तिर्काल नाम की दवा आती है मार्किट में जाओगे तो तिर्काल नाम की दवा आपको मिल जाएगी कहीं भी हर जगे अबलेबल होती कीपनाशक दवाईयों की दुकान पर और ये 7500 रोपे की दवा आती है 500 ml में जिसमें आपके 10 पंप बनेंगे और 10 पंप में आपके लिए 25 पंप में 25 एमिल दवा मिलानी है और 10 पंप आपके 4 वीगा के खेट में इस्प्रे हो जाएंगे कुछ इस तरीकी से आप देख सकते हैं हम खुद इस्प्रे कर रहे हैं हमारे खेतों में और ये अभी फिलाल में फूल गोवी के खेत में कर रहे हैं और इस दवा का इस्तिमाल आप फूल गोवी पत्ता गोवी बिगन की केती और जो प्रोकली की केती होती है उसमें कर सकते हैं लौकी में कर सकते हैं तुरही में कर सकते हैं गिलकी में कर सकते हैं इंडी में कर सकते हैं इतनी सारी जो फसले वताई हैं उनमें इसका इस्तिमाल कर सकते हैं और मकही में भी कर सकते हैं यदि आपके खेतों में कुछ इस तरह की इल्ली मचर मकडी लगे हुए है तो इस दवा का इस्तिमाल करोगे तो आपको 24 गंटे के अंदर रिजर्ट देखन को मिला जो की सस्ती दामों में सही दवा हमारे लिए मिली है तो सोचा आपके साथ भी जानकारी शेर कर दें अब दोस्तों इसके अलावा आपका कोई डाउट है या किसी तरह की सवाल है किस तरह की जानकारी आप हमारे मादम से लेना चाते हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए ताकि हमें आपकी स्विवा करने का मौका मिल सके यदि देश पितेश के किसान भाईयों से जुरना चाहते हो तो वीडियो का डिस्क्रिप्सन जरूर चेक कीजिए हर वीडियो का वहाँ पर कई तरह के सोसल मीडिया के लिंक है जिनमें आपके संभाईयों से जुर सकते हैं विलेंगे दोस्तों ऐसी जानकारी के साथ अब नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद जैभारत